नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का आपके अपने परिवार iti adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, वैकेंसी न्यूज़ की एक और अपडेट लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूं और वैकेंसी आपकी आज इस बार जो आई है वो आई है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान सिलचर से। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान सिलचर से वैकेंसी आई हुई है। अगर आपने अगर आईटीआई किया है तो आपके लिए एक कह सकते हैं कि एक गुड न्यूज़ है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भी फिलअप करिएगा। और ये देख सकते हैं कि जो वैकेंसी आपकी आई है वो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान सिलचर से। कहाँ से आई भाई? राष्ट्रीय प्रस्थान प्रौद्योगिक संस्थान, यानी कि हमारा आप कह सकते हो कि जो हमारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिक संस्थान है वहाँ से हमारी वैकेंसी निकलकर बाहर आई हुई है। और राष्ट्रीय प्रौद्योगिक कहाँ गया भाई? राष्ट्रीय प्रौद्योगिक, आ जाओ भाई, राष्ट्रीय प्रौद्योगिक संस्थान, ठीक है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिक संस्थान से ये वैकेंसी निकलकर आपकी बाहर आई हुई है, ठीक है। चलो भैया देख लो, ये रही आपकी नोटिफिकेशन राष्ट्रीय प्रौद्योगिक प्रशिक्षण प्रौद्योगिक संस्थान सिलचर से, ठीक है। और ये जो आई है कब की डेट जो हुई है वह सात सात दो हज़ार तेईस यानी सात जुलाई को यह रिलीज हुई है। और ये पोस्ट आपकी है, जो टोटल जो हमारा पोस्ट है इसमें जो टेक्नीशियन की पोस्ट है हम उसकी बात करेंगे कि हमारे लिए ये कितनी पोस्ट है, ठीक है। तो ये रहा नौ नंबर पे सीनियर टेक्नीशियन लिखा हुआ, देखिए सीनियर टेक्नीशियन लेवल नंबर चार, सीनियर टेक्नीशियन, ये देखिए नौ नंबर पे है सीनियर टेक्नीशियन लेवल नंबर चार, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। दो पोस्ट एससी की है, एक पोस्ट एसटी, ओबीसी तीन, ईडब्ल्यूएस एक, जनरल की आर चौदह चौदह सीट है टोटल, कितने हैं? चौदह सीट है। इसके बाद आपका टेक्नीशियन का एक पोस्ट और भी है और जिसमें अट्ठाईस पोस्ट है, देखिए यहाँ पर है टेक्नीशियन। अब ये टेक्नीशियन किसके लिए इन्होंने दिया है, हालांकि इन्होंने सीनियर टेक्नीशियन तो यहाँ पर दिया है, अभी तो इसका फॉर्म खुलेगा तो उसमें क्वालिफिकेशन मांगेगा कि भाई कौन सा ट्रेड किसके लिए है। तो चार दो छः यानी कि एससी के लिए चार, एसटी के लिए दो, ओबीसी के लिए छः, ईडब्ल्यूएस के लिए दो और यूआर के लिए चौदह, टोटल अट्ठाईस सीट, यानी अट्ठाईस और चौदह ऐड करेंगे तो बयालीस सीट है। यानी टोटल हमारी जो सीट है वैकेंसी एक सौ नौ है, जिसमें से आपको बयालीस आपकी मिलने वाली है। कितनी है? फोर्टी टू, बयालीस सीट आपको मिलने वाली है। और इसमें क्या क्या भाई जरा देख लिया जाए आगे, है ना, इसकी और क्या क्या है। तो सात तारीख उन्होंने कहा भाई निकलेगा, और क्या क्या डिग्री मांगा है आ जाओ भाई देखते हैं। हमारी आईटीआई नौ नंबर पे है ना, नौ नंबर पे होगा। आ, क्या क्वालिफिकेशन मांगा है किस तरह से देख लिया जाए इसको। छः नंबर, सात नंबर और आठ नंबर और आपका आ गया नौ नंबर, ये रहा। देखिए सीनियर टेक्नीशियन है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है, देख लीजिए, आ जाइए, ठीक है। इन्होंने कहा भाई सीनियर टेक्नीशियन के बारे में बता दीजिए, तो टेंथ प्लस दो होना चाहिए आपका, ठीक है, दस प्लस टू बारह होना चाहिए। विद साइंस से अगर आप हैं तो भी आप इसको भर सकते हैं, आपका सिक्सटी परसेंट मार्क आना चाहिए। और इसके अलावा आपको आईटीआई देखिए लिखा secondary ten with least sixty percent mark, ITI certificate in two years duration appropriate the trade, यानी दो साल का जो आईटीआई का कोर्स होता है वो भी आपका होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आप डिप्लोमा वाले भी इसको फॉर्म को इसको भर सकते हैं, ऐसा नहीं कि केवल आईटीआई वाले भर सकते हैं। हाँ, इस सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसकी एज जो है वो कितनी है, थर्टी थ्री ईयर्स है। कितनी है भाई, तैंतीस ईयर इसकी एज है भाई, है ना। अच्छा, इसके अलावा अगर आप बात करें हम आगे की तो थर्टी थ्री ईयर के बाद आगे आएंगे तो सीनियर असिस्टेंट के बाद और क्या पूछ सकता है आपको, तैंतीस ईयर तो एज हो गई। हाँ, ये फॉर्म का कब से फिलअप है, तो सात तारीख से फॉर्म फिलअप हो रहा है, ठीक है। और इसको आपको आ, मुझे लग रहा है कि आ, दस दिन का ही डेट इन्होंने दिया है, यानी सात जुलाई से सत्रह जुलाई तक ही इन्होंने डेट दिया है कि आपको वहाँ तक भर देना है फॉर्म को, यानी कि लास्ट टेन डेज। यहाँ पे लिखा लिखा भी इन्होंने है। हाँ, फीस देख लीजिए कितनी फ़ीस इसकी है। इसकी फ़ीस भाई है एप्लीकेशन फ़ीस एक हज़ार और ओबीसी के लिए जो जनरल है वो पाँच सौ ना, तो जनरल के लिए एक हज़ार है और ओबीसी के लिए पाँच सौ फीस है। और इसको भरना कैसे है, यानी कि मतलब आपको एक तरह से हम कह सकते हैं कि इसकी साइट पे है, यानी अभी इन्होंने ओपन किया है, ठीक है। H T T P requirement N I T S A C N पे इस पर जाएंगे तो आप यहाँ पे आप ओपन करेंगे तो खुल जाएगा, ठीक है। सर इसका फॉर्म भरा भी जा रहा है, फिलअप भी हो रहा है, ठीक है। और इसके बाद हाँ, मतलब ये सेलेक्ट स्टेट जो सिलचर जो है आपका कहाँ है, आसाम में है, तो आपको भाई आसाम <laughs> जाना पड़ेगा। इसके अलावा मैं बात करूँ आपसे और कुछ भी अगर आपका है तो हाँ, देखिए इन्होंने कहा है कि भाई टेन डेज में आपको क्या करना, online portal for the submission online application form will will the kept open the ten days from the date publication in the advancement employ news सत्रह हावर्स, यानी कि मतलब आपको मतलब कि सत्रह तारीख के पाँच बजे तक आपको इनको मतलब फॉर्म को भर के भेज देना है। तो बस ये छोटी सी आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो भाई शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब भी करना। धन्यवाद।